जय महाकाली मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं आपके जीवन के लिए कि आप लोग निरोगी रहें, सदा उन्नति की ओर आगे बढ़ें। दोस्तों, तंत्र शास्त्र में एक चीज़ का बहुत वर्णन है कि tesu मतलब सफ़ेद पलाश यानी पलाश के वृक्ष का तंत्र में बहुत ज़्यादा प्रयोग होता है। सफ़ेद पलाश के जो पुष्प होते हैं या बांधा होता है या कलम, ये मिलना बहुत ही असंभव होती है आज के समय में, बहुत रेयर माना जाता है इसको। तो आप लोगों के समक्ष में लेकर आया हूँ बहुत ही शानदार रेयर palash ka banda, safed palash ka banda. आप देख सकते हैं ये सफ़ेद पलाश का असली बांधा है, जिसमें टहनी, जड़ें और सभी चीज़ें आपको साफ-साफ दिखाई देंगी। इसकी पूजा की गई है, इसलिए इसमें आ, हल्दी यानी कुमकुम लगा के इसकी पूजा की जाती है। आप मेरे हाथ में भी देख सकते हैं कि थोड़ा कुमकुम लगा लगाया गया है। ये विशेष किसी जातक के लिए सिद्धि किया गया है। और ये बांधा आपको बताने का केवल उद्देश्य ये है कि देखिए कि इस तरह की चीज़ें भी दुनिया में होती हैं जो शास्त्रों में वर्णन है। आप देख सकते हैं ये बांधा सफ़ेद पुष्पों का बांधा है जो कि बहुत रेयर होता है, असली होता है और आज के समय में इन सब चीज़ों का मिलना किसी चमत्कार से कम नहीं होता। दोस्तों, शास्त्रों के साथ साथ गरुड़ पुराण में भी इसका वर्णन साफ-साफ उल्लेख किया गया है कि सफ़ेद जो पलाश होता है, safed tesu जो होता है, इसका वृक्ष बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है। अगर ये कहीं से आपको मिल जाता है तो सुख और समृद्धि के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रयोग में लाया जाने वाला ये बांधा होता है या ये पुष्प होते हैं। इसके पुष्प भी हैं, मैं आपको पुष्प भी बताता हूँ। देखिए ये बांधा है जिसमें सफ़ेद पुष्प हैं जो पलाश के हैं। इसकी जड़ी आप देख सकते हैं जो कि जड़ी पूर्णतः उगी हुई है। इस डाल से ये जड़ी है और ये इस वृक्ष की डाल है जिसमें ये उगे गए हैं। दोस्तों, बहुत ही अलंकारी ये चीज़ है, बहुत दुर्लभ इसको माना जाता है। तंत्र शास्त्र में इसका वर्णन बहुत है। मैं इसके फ़ायदे आपको बताऊंगा कि आप फ़ायदे जानकर चौंक जाएंगे कि इस छोटी सी चीज़ के कितने ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। देखिए, डगाल जो रहती है tesu की, वो इस प्रकार से काम में ली जाती है। कहीं से भी खरीदें तो इस प्रकार की डगाल आप खरीदें। इस प्रकार की जो डाल होती है इसमें पुष्प की गांठ लगी होना चाहिए, मतलब जहाँ पुष्प का आ, मुख होता है वो होना चाहिए, जहाँ से पुष्प विकृत विकसित होता है। आप देख सकते हैं ये ओरिजिनल, हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल।
असली सफ़ेद पलाश की जड़ है, टहनी है, माफ़ी चाहता हूँ, ये टहनी है जो कि बहुत दुर्लभ मानी जाती है। इसको यदि सिद्धि करके शुभ और अच्छे मुहूर्तों में यदि आप इसकी सिद्धि करके अपने घर की तिजोरी में रखते हैं तो महालक्ष्मी जी की कृपा आपके घर में प्राप्त होती है। बहुत सारे शास्त्रों में और महालक्ष्मी पूजा में या बहुत सारी सिद्धियाँ साधना में या अप्सरा सिद्धियों में इसका वर्णन किया गया है कि पलाश के वृक्ष के नीचे बैठकर साधना करना अति उत्तम होता है और सफलता बहुत अच्छी मिलती है, क्योंकि जो पलाश का tesu का जो वृक्ष होता है, इस वृक्ष में बहुत सारी तरह की, क्योंकि जो पलाश का वृक्ष होता है इस वृक्ष में चौंसठ हज़ार तरह की जो पॉजिटिव एनर्जी होती हैं, अच्छी शक्तियां होती हैं, एनर्जी होती हैं, अप्सराओं का वास होता है और बहुत सारे देवी देवताओं का सबसे प्रिय निवास माना जाता है पलाश का आंगन। मतलब पलाश की जड़ के नीचे बैठकर बहुत सारी तरह के ऋषि मुनियों ने या देवी देवताओं ने कई प्रकार की साधना की गई है। दोस्तों, औषधि लाभ के साथ साथ इसका ज्योतिष में भी बहुत अच्छा वर्णन किया गया है। जिस जातक को अधिक परिश्रम करने पर भी व्यापार में सफलता नहीं मिल रही हो तथा लगातार कर्ज की समस्या बढ़ रही हो, वह व्यक्ति शुक्ल पक्ष के प्रथम शुक्रवार को पलाश की जड़ ले आए। मतलब पलाश वृक्ष की जड़ आप ले सकते हैं। पलाश देखिए सफ़ेद तो बहुत रेयर होता है, शायद आप लोगों को सफ़ेद पलाश के वृक्ष की जड़ ना मिल पाए तो आप लाल या नीले वृक्ष की जड़ ले सकते हैं। जो लाल कलर का होता है, बहुत ज़्यादा चटक लाल कलर का होता है, उसके पुष्प बहुत तीव्र और बहुत तेज लाल या नारंगी कलर के हो सकते हैं। आ, इसकी जड़ को आप ले आएँ, इसे स्वच्छ जल से साफ कर लें। इसके पश्चात एक कमरे में सुविधा अनुसार कोई स्थान चुनकर गंगा जल अथवा गोमूत्र से छींटे मारकर स्वच्छ कर लें। उसके ऊपर वजोट रखकर वजोट पर लाल रेशमी कपड़ा बिछा लें। बजोट के बीच में सात प्रकार के अनाज लेकर सभी को मिलाकर एक ढेरी बना लें। इस पर पलाश की जड़ रखें तथा इसी पर दीपक जलाएं। धूप जलाकर लक्ष्मी जी के किसी भी मंत्र की तीन या चार माला का जाप करें, जो भी मंत्र आपके मुख से सिद्ध है या जो चैतन्य माला से सिद्ध हो। लक्ष्मी मंत्र शावर हो तो बहुत अच्छा होता है, क्योंकि शावर मंत्र अपने आप में ही बहुत तीव्र और सिद्धि किए हुए तीव्र माने जाते हैं। उसके पश्चात अब जड़ को एक लाल कपड़े में बांधकर अपने गले या धन रखने के स्थान पर रख दें। माँ लक्ष्मी जी की कृपा से आपकी आर्थिक समस्याएं धीरे-धीरे दूर होने लगेगी और आप उन्नति की ओर आगे बढ़ने लगेंगे।
दोस्तों, पलाश की जड़ को शुभ मुहूर्त में किसी रविवार के दिन में निकाल लें एवं इसे एक सूती धागे में लपेटकर दाहिनी भुजा में बांधने से हर प्रकार की ज्वर या हर प्रकार का नज़र दोष या दरिद्रता हमेशा के लिए दूर होती है। इस सफ़ेद जो आ, पुष्प होता है, इसका सफ़ेद या जड़ होती है या मूल होता है या टहनी होती है। सफ़ेद पलाश को पुत्र संतान की प्राप्ति के लिए सर्वश्रेष्ठ और उत्तम माना जाता है। पुत्र प्राप्ति करने वाले जातक यह प्रयोग करेंगे तो मिलेगा लाभ। पलाश का एक ताज़ा पत्ता 200 ग्राम 250 ग्राम दूध में उबालकर यदि कोई महिला गर्भधारण के पूर्व से प्रारंभ कर गर्भधारण के दो महीने तक नियमित रूप से सेवन करती है तो उसे स्वस्थ और चमत्कारी चाँद जैसे पुत्र की प्राप्ति होती है। पत्ते को उबालने के बाद निकालकर फेंक देना चाहिए, केवल दूध का ही सेवन आपको करना है। ध्यान रखिएगा, गर्भवती महिलाओं को बहुत स्वच्छ, सही तरह से साफ करके और सही पहचाना गया ही प्रयोग में लाना है। जो आप देख सकते हैं ये पुष्प है, ये सफ़ेद पुष्प है, ये बहुत चमत्कारी होते हैं मेरे दोस्तों। ये इसकी पूजा आ, की है मैंने, इसलिए मेरे हाथ पे भी हाँ कुछ कलर लगा हुआ है। ये सफ़ेद जो आ, पुष्प होता है इसको आप आसानी से पहचान सकते हैं। इसमें सात सफ़ेद तरह का आपको अर्क दिखता है। ऊपर की जो इसकी आ, जो छाल होती है, ऊपर की जो इसका आ, आवेश होता है, ये पूरी तरह से सफ़ेद होता है, जो कि साफ-साफ देखा जा सकता है। दोस्तों, ये पुष्प काफ़ी चमत्कारी होते हैं। साबत मिलना अपने आप में ही बहुत चमत्कारी ये माने जाते हैं, क्योंकि सफ़ेद पलाश बहुत ही दुर्लभ होता है। सफ़ेद पलाश बहुत ही जगह तांत्रिकी अभिक्रमों में कार्य लेने वाला माना जाता है। इन पुष्पों को भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है और माँ लक्ष्मी जी की निवास स्थान इसको माना जाता है। पलाश वृक्ष बहुत शुभकारी और लाभकारी होता है तंत्र शास्त्र में, ज्योतिष शास्त्र में और आयुर्वेदिक में। आप देख सकते हैं काफ़ी रेयर और साबुत ये पुष्प हैं। आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल साबुत जो पुष्प होते हैं, साबुत बिल्कुल फ्रेश जो होते हैं, इसे आपको मिलेंगे। ये साबुत ही आपको लेना है। इनका जो सीज़न होता है वो ग्रीष्मकाल होता है, इसलिए सूखे हुए ही आपको ये मिलेंगे, मतलब एक या दो वर्ष पुराने पुष्प। ये पुष्प जितने पुराने होते हैं उतने कारगर होते हैं, उतने एनर्जेटिक होते हैं, उतने लाभकारी होते हैं। जिन लोगों का धंधा व्यापार नहीं चलता है वो एक या दो पुष्प को लक्ष्मी किसी भी लक्ष्मी साधना से अभिमंत्रित कर लें या किसी भी लक्ष्मी मंत्र से अभिमंत्रित करके कम से कम सवा लाख मंत्र जाप इन पुष्पों पे करके अपनी दुकान में एक छोटी सी चांदी की डिब्बी में कुछ चावल के साथ रख लीजिए, फिर चमत्कार देखिए कि माँ लक्ष्मी जी की कृपा कैसे आपको प्राप्त होती है। हाँ देखिए, बांधा तो मैं नहीं बोल सकता हूँ क्योंकि बांधा अपने आप में ही बहुत रेयर होता है। ऐसे बांधे मिलना बहुत ही मुश्किल होता है और बहुत ही कम ये मिल पाते हैं। लेकिन पुष्प आप हम लोगों से प्राप्त कर सकते हैं जो कि बहुत ही मुश्किल से हम लोगों को हमारे जीवन में बहुत कम ही देखने मिलते हैं, क्योंकि सफ़ेद जो वृक्ष होता है वो बहुत रेयर होता है। देखिए, नामुमकिन नहीं है, यदि आप लोग कहीं जंगल में ढूंढेंगे, किसी एकांत वन में या किसी ऐसी जगह पर आप देखेंगे तो हो सकता है कि आपको मिल जाए। आ, बहुत रेयर भी नहीं होता है, लेकिन आसपास मिलना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि जब ये फूलता है, जब इसमें फूल आते हैं, पलाश में केवल फूल दो महीने ही आते हैं, जो कि गर्मी शुरू होने के वक्त आते हैं। जब ग्रीष्मकाल शुरू होता है तब इसके फूल खिलते हैं, तभी इसको पहचाना जा सकता है कि ये जो वृक्ष है ये सफ़ेद है, नीला है या लाल है। हाँ देखिए, लाल जो पुष्प होते हैं वो आसानी से मिल जाते हैं, लेकिन वो भी अपने आप में बहुत कार्य करते हैं। लेकिन दुर्लभ और अति चमत्कारी सफ़ेद इसको tesu के जो वृक्ष होता है इसको दिया जाता है। लक्ष्मी माता ने खुद वरदान दिया था पलाश के वृक्ष को कि मेरा सदा वास रहेगा, सभी भगवानों का आशीर्वाद रहेगा और सभी भगवानों का पलाश के वृक्ष में वास रहता है, क्योंकि पलाश का जो वृक्ष होता है अच्छी और चमत्कारी साधना करने के लिए काफ़ी उत्तम माना जाता है। हाँ दोस्तों, ये बहुत दुर्लभ और अच्छी नायाब चीज़ें हैं जो आज मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को इसके बारे में भी जानकारी दे देता हूँ कि ये कहीं से आपको मिलती हैं तो आप इसको सिद्धि करवा सकते हैं या खुद कर सकते हैं। सिद्धि करने के लिए सही तरीका यदि आप लोगों को मालूम है तो खुद आप लोग इसकी सिद्धि कर सकते हैं, नहीं अगर कहीं से आपको प्राप्त होता है तो आप हम लोगों से संपर्क करके ये चीज़ें प्राप्त कर सकते हैं। बांधा बहुत रेयर होता है, टहनी आपको मिल सकती है। बांधा बहुत दुर्लभ चीज़ होती है ये बांधा। हाँ मतलब मैंने मेरे जीवन में तीसरी बार ही इस तरह के बांधे को देखा गया है जो सफ़ेद पुष्पों से लदा हुआ है। कम से कम इसमें आठ से दस पुष्प हैं, सफ़ेद आँख की जड़ है और टहनी है। ये बहुत ही नायाब चीज़ है, बहुत उत्तम चीज़ है, ये चमत्कारी वस्तु है, ये लक्ष्मी प्रिय वस्तु है। इसी वस्तु मिलना बहुत ही अति दुर्लभ माना जाता है। मिलती हैं जीवन में कहीं ना कहीं आप देखेंगे, ऐसी चीज़ें ढूंढेंगे तो ज़रूर मिलेंगी।
पलाश का वृक्ष बहुत चमत्कारी होता है। यदि सही तरह से आप इसका प्रयोग करेंगे तो जीवन आपका बदल सकता है। इन पुष्पों को भी आप अभिमंत्रित करके हमसे प्राप्त कर सकते हैं। पुष्प जो कि लक्ष्मी और केवल अच्छी लक्ष्मी शाबर साधना से सिद्धि करके आपको दिया जाएगा, जो कि जीवन में बहुत अच्छे और शुभ परिणाम आपके घर में लेकर आएंगे। माँ लक्ष्मी जी का वास होगा, सभी प्रकार के दोष, दरिद्रता घर से नाश होगी, खत्म होगी, सुख समृद्धि आपके जीवन में आएगी। दोस्तों, पूर्णमासी या पूनम के दिन भी इसको रखना चाहिए। पूर्णिमा के दिन चांद की रोशनी दिखाकर इसको यदि सिद्धि किया जाए तो बहुत ही उत्तम इसकी सिद्धि होती है और बहुत चमत्कारी ये फल देता है। धन्यवाद मेरा दोस्तों। मेरा चैनल लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब भी करिएगा, क्योंकि बहुत अच्छे जीवन में मैं आपके बदलाव के लिए टोने टोटके और उपाय लेकर आऊँगा, ऐसी रेमेडीज़ लेकर आऊँगा कि जिससे आपका जीवन बदल सकता है। मैं रूबरू कराऊंगा कुदरत की उन शक्तियों से, ऐसी चीज़ों से, ऐसी दुर्लभ प्रकृति से मिलने वाली वस्तुओं से जिनका प्रयोग करके आप अपने जीवन को सुखमय और अच्छा बना सकते हैं। धन्यवाद।